हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं NIOS class twelve computer and office application, जिसका code three hundred sorry six hundred thirty one है। इसके सॉल्व प्रैक्टिकल के बारे में आज की वीडियो हमारे इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए होने वाली है। और अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो don't forget to like, comment, share and subscribe our H K N I S information channel. अब बहुत सारे बच्चे जो हैं अपने एग्ज़ाम अप्रैल या फिर अक्टूबर सेशन में देने वाले हैं, तो ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। इन फ्यूचर भी अगर आप लोग कोई भी एनआईओएस में Admission लेते हो तो आप हमारी वीडियो से देख करके अपने प्रैक्टिकल बना सकते हो, गारंटेड है आपके फुल टू फुल मार्क्स आएंगे। Computer Application सब्जेक्ट का जो प्रैक्टिकल है वो आपका सिक्सटी मार्क्स का है, थर्टी थ्री परसेंट आपको लाने रहते हैं, तब जा कर के आप अपने प्रैक्टिकल में पास हो जाते हो। अब थर्टी थ्री परसेंट कितने हुए, तो ट्वेंटी मार्क्स आप लोगों को आपके प्रैक्टिकल में लाने हैं, तब जा कर के आप अपने प्रैक्टिकल में पास हो जाते हो, ठीक है। अब दूसरा डाउट बच्चों के मन में ये रहता है किस तरीके की फाइल्स हमें यूज़ करनी है, तो आपको दो तरीके की फाइल्स आपके स्टेशनरी शॉप पे मिल जाती है, जो कि प्रैक्टिकल नोटबुक रहती है और लूज शीट वाली भी रहती है, जिसमें वन साइड जो है आपका वाइट पेज रहता है, दूसरे साइड पे आपके लाइनिंग वाले पेजेस रहते हैं। वाइट साइड वाले पेज पे आपको पिक पेस्ट करनी है, लाइनिंग वाले पेजेस पे आपको लिखना रहता है। I hope इतना जो डाउट आपके मन में है वो क्लियर हो गया होगा। अब लिखोगे आप लोग जो है सर्टिफिकेट से लिखना आपको स्टार्ट करना है, ठीक है। बोल्ड की हुई चीज़ों को आप लोग जो है ब्लैक पेन से लिखोगे, जैसे कि यहाँ पे विदाउट बोल्ड की हुई चीज़ें लिखी हैं तो आप इसे ब्लू पेन से लिखोगे, ठीक है। अब रेड पेन का यूज़ जो है गलती से भी आप लोग नहीं करना, नहीं तो आपके मार्क्स जो है टीचर काट सकते हैं या हो सकता है आपकी फाइल चेक नहीं हो, ठीक है। एक्नॉलेजमेंट भी जो है बोल्ड करके लिखा है तो इसे भी आप लोग ब्लैक पेन से लिखना, विदाउट बोल्ड की हुई चीज़ें आप लोग ब्लू पेन से लिखोगे। तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। अब जैसे कि यहाँ पे किसी भी प्रैक्टिकल का हो तो आपका सबसे मेन रहता है इंडेक्स पेज, ठीक है। इससे क्या है टीचर के ऊपर इम्प्रेशन बहुत अच्छा बनता है कि नहीं फाइल जो है बहुत अच्छे तरीके से स्टूडेंट ने बनाई है, तो क्या है आपके मार्क्स काफ़ी अच्छे आते हैं। यहाँ पे मैं आप लोगों को टोटल जो है टेन प्रैक्टिकल दूंगी, जो कि आप लोगों के लिए लिखने इनफ रहते हैं, इससे ज़्यादा लिखने की नीड आपको नहीं रहती है। तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। जैसे दी गई है चीज़ें सब वैसे ही आपको देख करके सेम एज it is आपको अपनी फाइल में जो है कॉपी कर देना है, ठीक है। और कोई चेंजेस इसमें नहीं होंगे, सिर्फ आपको देख देख के कॉपी करना रहता है। अब यहाँ पे जैसे कि एक्सपेरिमेंट वन एम वगैरह क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है, सॉफ्टवेयर रिक्वायर्ड क्या रहती है, ठीक है। ये जितनी भी चीज़ें दी गई हैं बोल्ड करके, तो आप इसे जो है ब्लैक पेन से लिखना, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पे विदाउट बोल्ड की हुई जो चीज़ें हैं तो ये आप लोग जो है ब्लू पेन से लिखोगे। रेड पेन का यूज़ गलती से भी आपके नहीं होने चाहिए, नहीं तो टीचर्स जो है आपकी फाइल्स को चेक नहीं करेंगे। इस बात का ध्यान रख के आप लोग जो है अपनी प्रैक्टिकल को बनाओगे। और दूसरी बात ये है, जैसे दिया गया है सेम एज it is आपको कॉपी करते रहना है, ठीक है। अब ये जो पिक है जल्दी से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो और इस पिक को जो है वाइट साइड वाले पेज पे आपको पेस्ट करनी रहती है, ठीक है। जिसे जिस तरीके से आपको दी गई है फाइल, पूरी फाइल आपको सेम कॉपी करते हुए चलना, जिसको आप लोग बोलते हो कॉपी पेस्ट करना, है ना। तो आप लोग जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट लेते चलो। ये पिक जो है वाइट साइड वाले पेज पे आप लोगों को पेस्ट करनी है। जितनी भी पिक्स आती चलेंगी स्क्रीनशॉट लेते चलो आप लोग, और प्रिंट आउट निकलवा के वाइट साइड वाले पेजेस पे आपको जो है पेस्ट करनी है। अब यहाँ पे जैसे कि ऑब्जर्वेशन दिया गया है, तो ये जिस तरीके से टेबल बनाया गया है आपको भी टेबल बनाना है, उसके बाद ही आपको लिखना है, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पे एक्सपेरिमेंट टू, ठीक है ना, तो यहाँ पे भी बोल्ड की हुई चीज़ें जो है आपको ब्लैक पेन से लिखनी है, विदाउट बोल्ड की हुई चीज़ों को आप लोग ब्लू पेन से लिखोगे। और दूसरी बात, आप लोगों के मन में ये डाउट है कि मैम हमें मार्क्स किस तरीके से मिलते हैं प्रैक्टिकल के, तो फिफ्टी परसेंट मार्क्स जो है आपके फॉर्मेटिव रहते हैं। अब आपके मन में डाउट रहेगा कि मैम फॉर्मेटिव क्या है, आपके जो फाइव पीसीपी क्लासेस अटेंड करनी जो है मैंडेटरी रहती है, ठीक है। तो इसके फिफ्टी परसेंट मार्क्स जो है आपको दिए जाते हैं। ये क्लासेस आप लोग ज़रूर से अटेंड किया करो, इसके मार्क्स रहते हैं, ठीक है। और दूसरे फिफ्टी परसेंट जो मार्क्स हैं आप लोगों के वो है सबमेटिव के। अब आपके मन में ये भी डाउट है कि सबमेटिव होता क्या है, तो आप जो प्रैक्टिकल फाइल बना करके अपने स्टडी सेंटर पे लेके जाते हो अपने एग्जाम वाले दिन, उसे कहते हैं सबमेटिव, जहाँ पे आपका जो है वाइवा एग्जाम होता है और रिटर्न में दो चार क्वेश्चन लिखने के लिए आपके सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंग ही बेसिक क्वेश्चन देते हैं, जिसके फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपको दिए जाते हैं। I hope इतना जो भी डाउट आपका रहता है इस वीडियो में मैं पूरी तरीके से क्लियर कर देती हूँ, ताकि आप लोग जो है किसी भी तरीके के मन में जो डाउट है वो आपके नहीं रहे और क्लियरली रहोगे आप लोग माइंडसेट से, तो क्या आपकी पढ़ाई भी अच्छी होगी, ठीक है। अनदर कोई भी डाउट है अगर आपके मन में, कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके बता सकते हो, उसके ऊपर भी जो आपका डाउट है वो क्लियर कर दिया जाएगा जितनी जल्दी पॉसिबल हो पाएगा, ठीक है। तो आप लोग जिस तरीके से दी गई हैं चीज़ें सेम कॉपी करते हुए अपने प्रैक्टिकल फाइल में चलोगे। अनदर किसी भी सब्जेक्ट के अगर आपको प्रैक्टिकल चाहिए तो आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर से कमेंट करके बता देना, उसके ऊपर भी जितनी जल्दी हो पाएगा हम लोग वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करवा देंगे।
ये पिक जो है स्क्रीनशॉट लेके पेस्ट करनी है, ठीक है। ड्रॉ नहीं कर देना, क्योंकि बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, ड्रॉ करते हैं, ठीक है। कंप्यूटर वाले जितने भी मतलब आपको प्रैक्टिकल दिए जाते हैं वो सभी पिक्स जो है पेस्ट होंगी, इस बात का आप लोग ध्यान रखें, ठीक है ना। अब जैसे कि यहाँ पे एक्सपेरिमेंट थ्री दिया गया है, ठीक है। बोल्ड की हुई चीज़ें ब्लैक पेन से, विदाउट बोल्ड की हुई चीज़ों को आप लोग ब्लू पेन से लिखोगे। ये चीज़ें मैं आप लोगों को बार बार हर जगह इसलिए बोल रही हूँ ताकि बहुत सारे बच्चे जो है ऐसी गलतियाँ करते हैं जिसकी वजह से उनके पेजेस भी वेस्ट होते हैं, उनका लिखा हुआ भी वेस्ट होता है, ठीक है। तो इसीलिए ये चीज़ें मैं आप लोगों को बोलती हूँ ताकि आप लोग किसी भी तरीके की गलती नहीं करो और मार्क्स भी जो है आपके फुल टू फुल आए। ये जितनी भी वीडियोस आपको दी जाती हैं ये सभी इसलिए दी जाती हैं ताकि आप लोग हमारी वीडियो से हेल्प लेकर के अपनी स्टडी प्रिपरेशन को और भी बेहतरीन करके अपने मार्क्स जो है अच्छे लेकर के आ पाओ। यही हमारा मोटिव रहता है। इसी वजह से जो है आपको हम लोग वीडियो जो है प्रॉपर वे में दे देते हैं, जिसकी वजह से आप लोग अच्छे तरीके के मार्क्स लेकर के आ पाओ। इसी चीज़ का हम लोग ध्यान रखते हैं, तो आप लोग भी इस चीज़ को ध्यान रखो। बहुत सारे बच्चे जो हैं वीडियो को स्किप करके देखते हैं। अगर आप लोग स्किप कर कर के देख रहे हो ना तो आप लोगों का ही नुकसान है इसमें, ठीक है। क्योंकि काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जो बीच बीच में हमने बोली हैं जो आपके लिए ही हेल्पफुल रहती हैं। अगर स्किप करके आप देख रहे हो तो आपके लिए काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन जो है मिस होती हैं, क्योंकि एनआईओएस के जो स्टूडेंट्स हैं वो यही गलतियां करते हैं जिसकी वजह से उनका फेल होने का रीज़न रहता है। क्योंकि आप लोग टीचर की बात को प्रॉपर वे में सुनते नहीं हो, अपनी मर्ज़ी से कुछ भी करते हो, इसीलिए आप लोगों के जो है फेल होने का रीज़न रहता है। तो ये चीज़ें आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखा करो ताकि आप लोगों के ही लिए बेहतर है, है ना। अनदर और भी सब्जेक्ट्स की जो प्लेलिस्ट है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी, वहाँ से आप लोग अपने प्रैक्टिकल के सब्जेक्ट देख देख कर बना सकते हो। अगर वहाँ पे आपके सब्जेक्ट्स अपलोडेड हैं अच्छी बात है, देख करके बना लें। अगर अपलोडेड नहीं है तो आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में अपने सब्जेक्ट नेम और मीडियम ज़रूर से बता दिया करें। देखिए आप लोग मीडियम अगर बताते हो तो हमें पता रहता है कि नहीं इस बच्चे ने इस वीडियो को हमारे पास डिमांड रखी है, ठीक है, चाहे इंग्लिश मीडियम रहो आप लोग चाहे हिंदी मीडियम रहो, ठीक है, तो हमें भी पता रहेगा ना। एक्सपेरिमेंट फोर, इसमें क्या है, एम वगैरह क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या रहता है, ठीक है, सॉफ्टवेयर की रिक्वायर्ड क्या क्या है, वो सारी चीज़ें इसमें अच्छे तरीके से जो है मेंशन की गई हैं, जिससे कि आपके मार्क्स काफ़ी अच्छे आते हैं। अब बहुत सारे बच्चे ये भी पूछते हैं कि मैम आप अपनी फाइल्स किस तरीके से बनवाते हो जिसकी वजह से आपके मार्क्स जो बहुत अच्छे आते हैं हमारे, ठीक है। तो ये फाइल्स जितनी भी आपको दी जाती हैं ये सभी एनआईओएस के एक्सपर्ट टीचर्स द्वारा रेडी होती हैं, जिसकी वजह से जो है आपके मार्क्स काफ़ी अच्छे आते हैं।
इसी चीज़ को ध्यान रख के हम लोग आपके जो है फ़ाइल रेडी करवाते हैं। और सभी फाइल्स जो रेडी होती हैं, सभी एक्सपर्ट टीचर्स अलग अलग सब्जेक्ट्स के जो टीचर्स हैं, उसी सब्जेक्ट्स के टीचर्स के पास ये फाइल्स दी जाती हैं। वही अच्छे तरीके से इसे तैयार करके आप लोगों के लिए देते हैं, जिसकी वजह से आपके मार्क्स काफ़ी अच्छे आते हैं। ये सारी चीज़ें आप स्क्रीनशॉट ले लो, इसको पिक पेस्ट करना है, ड्रॉ नहीं करना है, क्योंकि कंप्यूटर है, कंप्यूटर में कोई भी चीज़ जो है इसमें ड्रॉ नहीं होगी, ठीक है। तो आपको पिक पेस्ट करनी है, जितनी भी पिक्स आती चली जाएंगी स्क्रीनशॉट लेते हुए चलो आप लोग और पिक पेस्ट कर देना, ठीक है। प्रिंट आउट निकलवा के वाइट साइड वाले जो पेजेस रहते हैं उसमें आपको ये पेस्ट करनी होती है। और अगर आप लोग जो है ये पीडीएफ हमारे यहाँ से लेते हो नॉमिनल चार्जेस की फ़ीस को पे करके, तो आप लोगों को ये पिक्स जो है स्क्रीनशॉट लेने की नीड नहीं रहती है, इजीली आप लोग निकलवा सकते हो, ठीक है। एक्सपेरिमेंट फाइव यहाँ पे, यहाँ पे भी सेम एम वगैरह क्या है, ऑब्जेक्टिव्स क्या है, ये सारी चीज़ें जो हैं अच्छे तरीके से यहाँ पे मेंशन की गई हैं। जो भी चीज़ें NIOS के गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग ही ये फाइल जो है आपकी रेडी होती है, जिसकी वजह से आपके मार्क्स अच्छे आते हैं, ठीक है। तो जितनी भी पिक्स आ रही हैं सभी स्क्रीनशॉट जल्दी जल्दी लेते हुए चलो, नहीं तो आप लोगों के लिए वीडियो जो है काफ़ी लेंदी हो जाती है, ठीक है। तो फिर आप लोग बोलते हो कि मैम वीडियो थोड़ी ज़्यादा लंबी हो गई। इसमें जितनी भी पिक्स है आप लोग स्क्रीनशॉट अगर नहीं ले पाओगे तो आप लोगों के लिए ही लॉस है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जो वीडियो से देख करके बनाते हैं, ठीक है। और बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो पीडीएफ लेते हैं तो उनको दिक्कत नहीं आती, और जो बच्चे वीडियो देख करके बना रहे हैं उनके लिए तो दिक्कत आती है। इसलिए धीरे धीरे स्क्रॉल करते जा रही हूँ, क्योंकि आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेने में दिक्कत नहीं आए। और जिन बच्चों को अपनी मतलब प्रैक्टिकल की ये जो पीडीएफ है आपको चाहिए, तो आप लोग नॉमिनल चार्जेस की फ़ीस आप पे करके ले सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा और वीडियो के एंड में भी मैं आप लोगों को नंबर जो है प्रोवाइड कर दूंगी, जिसकी वजह से आप लोग कॉन्टैक्ट करके ले सकते हो, ठीक है। यहाँ पे भी जो नंबर दिया है इस पे भी आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हो, यहाँ से आप कॉन्टैक्ट करके ले सकते हो अपने प्रैक्टिकल्स की फ़ाइल। अगर आप लोगों को हैंड रिटन भी चाहिए तो वो भी आपको हमारे चैनल पे अवेलेबल मिल जाते हैं, इंग्लिश और हिंदी दोनों ही लैंग्वेजेस पे, ठीक है। तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। ये जितनी भी पिक्स है जल्दी जल्दी स्क्रीनशॉट आप लोग ले लो, ठीक है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे जैसे कि एक्सपेरिमेंट सिक्स दिया गया है, बोल्ड की हुई चीज़ें आप लोग ब्लैक पेन से लिखोगे, विदाउट बोल्ड की हुई चीज़ें आप लोग ब्लू पेन से लिखोगे। ये चीज़ें मैं आप लोगों को बार बार इसलिए मेंशन कर देती हूँ ताकि आप लोग किसी भी तरीके की गलती ना करो, जिसकी वजह से आपके मार्क्स कट होने का रीज़न बन जाए, ठीक है। और पेजेस भी जो है आपके वेस्ट होंगे। और फाइल जो है आपकी नीट एंड क्लीन होनी चाहिए, ये ना हो कि आप लोग ओवर राइट करके उसमें फाइल को जैसे तैसे बना के सबमिट कर दो, तो फिर टीचर्स क्या है ना आपके मार्क्स तो देंगे ही नहीं, इस बात का आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। तो ओवर राइट आपकी फाइल में नहीं होना चाहिए।
दूसरी बात जो है, काफ़ी सारे बच्चे जो हैं पीडीएफ लेना चाहते हैं लेकिन कॉन्टैक्ट नंबर उनको नहीं मिल पाता, तो ये जो कॉन्टैक्ट नंबर आपको दिया गया है यहाँ पे आप कॉन्टैक्ट करके अपनी Practical File ले सकते हो, सॉल्ड हो या हैंड रिटन हो, ठीक है। हैंड रिटन जो फाइल रहती है, आप लोग जो एड्रेस देते हो उसी एड्रेस पे ये फाइल रेडी होने के बाद आपको डिलीवर की जाती है और आपको डायरेक्टली आपके स्टडी सेंटर में सबमिट करनी है, अदरवाइज़ कुछ भी करनी नहीं है, ठीक है। एक्सपेरिमेंट सेवन। तो चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस हमारे चैनल पे आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहती है, जिससे कि आप लोग हमेशा अपडेटेड रहते हो। और भी कोई स्टूडेंट अगर ऐसा है जिसने आपके रिलेटेड कोई भी ऐसा स्टूडेंट है जिसने ये सब्जेक्ट ले रखा है तो उसके साथ ज़रूर से शेयर किया करो, क्योंकि उसको भी जो है हमारी वीडियो से हेल्प मिल जाएगी और हमारी वीडियो से हेल्प लेकर के आप लोग जो है अपनी Practical File अच्छे तरीके से बना पाओगे और बेस्ट मार्क्स लेकर के आ पाओगे। और आप लोगों के सपोर्ट की वजह से आज हमारा जो चैनल है काफ़ी ग्रोथ किया है, ठीक है। और वन के सब्सक्राइबर्स जो है आप लोगों के सपोर्ट की वजह से कंप्लीट भी हो गए। तो ऐसे ही आप लोग हमारे चैनल को ज़रूर से सपोर्ट किया करो, ठीक है। और दूसरे बच्चों के साथ भी जो है हमारा चैनल शेयर कर दिया करो, जिससे कि वो बच्चे भी हमारी वीडियो से हेल्प लेकर के अपनी स्टडी प्रिपरेशन बहुत बेहतरीन तरीके से कर पाएंगे। अब जैसे कि यहाँ पे एक्सपेरिमेंट एट, ठीक है, जो जो वोल्ट करके चीज़ें लिखी हैं, बोल्ट वाली चीज़ें आप लोग ब्लैक पेन से लिखोगे, इस बात का ध्यान रखना। अब इसके अकॉर्डिंग जो Viva Questions हैं वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है मिल जाएंगे, वहाँ से आप लोग वाइवा के लिए भी प्रिपेयर हो सकते हो, वो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो फ्रंट पेज के लिए परेशान होते हैं कि मैम हमें प्रैक्टिकल का फ्रंट पेज किस तरीके से बनाना है, हमें समझ में नहीं आ रहा, आप थोड़ा सजेस्ट कर दो। तो टेलीग्राम चैनल की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। जब आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके वहाँ पे विजिट करोगे तो वो जो पीडीएफ है आपको डाउनलोड करने के लिए मिल जाती है और आप लोग उसे फ्रंट पेज जो है निकलवा के उसमें जितनी भी डिटेल्स दी हैं आपको फिल करनी है और ऐड करनी रहती है और आपको सबमिट कर देनी है, अदरवाइज़ कुछ भी करने की नीड आपको नहीं होगी, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पे जो पिक है स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग जल्दी से। जितनी भी चीज़ें हैं अच्छे तरीके से लिखना, शॉर्टकट का यूज़ बिल्कुल भी ना करें। बहुत सारे बच्चे कमेंट में बोलते हैं मैम कुछ कम लिख सकते हैं क्या? नहीं, आपको पूरे के पूरे टेन प्रैक्टिकल्स ही लिखने हैं, ठीक है। नहीं तो टीचर्स किस बेस पे आपको मार्क्स देंगे, ये थोड़ा आप लोग खुद भी सोचो कि हमें किस तरीके से मार्क्स मिलेंगे। अगर आप लोग कम लिखोगे, सिक्सटी मार्क्स हैं, ठीक है, तो फिर किस बेस पे टीचर्स आपको मार्क्स देंगे। तो ये भी चीज़ आप लोग सोचोगे ना कि हाँ हमें मार्क्स भी अच्छे चाहिए, अगर हम शॉर्टकट यूज़ कर रहे हैं तो क्या किस बेस पे आपको टीचर्स मार्क्स देंगे। तो इसीलिए अच्छे तरीके से आप अपनी फाइल्स को जो है बनाओ।
एक्सपेरिमेंट नाइन, ठीक है, यहाँ पे भी सेम सारी चीज़ें हैं, एम वगैरह क्या रहता है, ऑब्जेक्टिव क्या है, सॉफ्टवेयर रिक्वायर्ड क्या रहती है, ठीक है, फॉर्मूलाज और फंक्शंस क्या है एक्सेल में, ये सारी चीज़ें यहाँ पे जो है अच्छे तरीके से दी गई हैं। ये सारी चीज़ें ड्रॉ तो गलती से भी नहीं करना क्योंकि कंप्यूटर है, ठीक है ना, कंप्यूटर में ड्राइंग नहीं होगी। ये सारी चीज़ों पे आपको पिक पेस्ट करनी है, स्क्रीनशॉट जल्दी जल्दी आप लोग लेते चले, और अगर आप लोग लेने में मिस हो जाते हो तो अगेन वीडियो को देख करके पॉज कर करके आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेना। जितनी स्लोली मैं ये आपका पीडीएफ जो है स्क्रॉल कर रही हूँ, इसमें आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेने में किसी भी तरीके की दिक्कत नहीं आएगी। और अगर आप लोग पीडीएफ लेते हो तो आपको इतने स्क्रीनशॉट लेने की नीड नहीं होगी, इजीली आप लोग जो है प्रिंट आउट उसमें से निकलवा सकते हो, ठीक है। पिक्स जो है वहाँ पे सारी अच्छे तरीके से दी रहती हैं पीडीएफ में, और आप लोग उस पीडीएफ से जो है पिक निकलवा सकते हो। ये जो टेबल है इसे आप लोग जो है ड्रॉ करना, उसके बाद जो है ये सारी चीज़ें लिखोगे, ठीक है। और ये जो चार्ट दिया गया है ये चार्ट भी आप लोग स्क्रीनशॉट लेके रखो और इसको भी निकलवाना है, ये ना हो कि आप लोग इसे ड्रॉ करने के लिए बैठ जाओ, गलती हो जाएगी, ठीक है। अब एक्सपेरिमेंट टेन, यहाँ पे हमने टोटली आपको टेन एक्सपेरिमेंट दे दिए हैं जो कि इनफ रहते हैं, इससे ज़्यादा आपको नहीं लिखना है, ठीक है। जितने दिए हैं ये इनफ है और आपके मार्क्स जो है फुल टू फुल आएंगे। और जिस तरीके से हमने आपको बताया है, अगर सेम एज इट इज़ आप लोग अच्छे तरीके से करते हो तो आपके मार्क्स अच्छे ही आएंगे। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या गलती करते हैं, आधी चीज़ों को आप लोग सुनते हो, आधी चीज़ें सुनते ही नहीं हो, है ना। तो इसी गलती की वजह से जो है आपके मार्क्स कट होने का सबसे बड़ा रीज़न यही होता है, क्योंकि एनएस के जितने भी स्टूडेंट्स हैं सुनते सही ढंग से कुछ भी नहीं है, और गाइडेंस अगर कोई दे तो उसे भी आप लोग लेते ही नहीं हो, इस वजह से आपकी गलती होती है, जिसकी वजह से आपके मार्क्स जो है कट होते हैं। तो एटलीस्ट जितनी बातें आप लोगों को अच्छे तरीके से बताई जाती हैं, अगर उसको फॉलो करके आप लोग चलते हो तो आपके मार्क्स हंड्रेड परसेंट है अच्छे आएंगे, ठीक है। और वाइवा के जो क्वेश्चन है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, ठीक है ना, वहाँ से आप लोग प्रिपेयर हो जाना उसके लिए भी। और ऐसी और भी वीडियोस जो है हमारे चैनल पे आप लोगों को टाइमली मिल जाएगी, जिससे आप लोग अच्छे तरीके से प्रिपेयर हो पाओगे। तो ऐसी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि आप लोगों के लिए ही काफ़ी सारी हेल्पफुल वीडियोस आती हैं, ठीक है ना। अब अगर आप लोग चाहते हो कि आप लोगों को Solved Pdf जो है मिल जाए तो वो भी ले सकते हो आप, ठीक है। और अगर आप लोग चाहते हो कि आप लोगों को हैंड रिटन में चाहिए तो भी आप ऑर्डर करके मंगवा सकते हो दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे। कॉन्टैक्ट नंबर जो है eight two five zero one two nine nine two zero, ये H.K. Nios Information का नंबर है, ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगा। और टेलीग्राम चैनल, WhatsApp चैनल पे भी ज़रूर से ज्वाइन हो जाए, वहाँ पे भी आप लोगों को जो है काफ़ी सारी इन्फॉर्मेटिव चीज़ें मिलती हैं, जिसकी वजह से आप लोग अपडेटेड रहोगे और फ्रंट पेज भी आपको वहाँ पे मिल जाता है।